केलाश श्वासी महराज माधवराव सिंधिया की मनाई गई पुनेती थी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी के जन्म दिवस के उपलक्ष में किया गया पौधर उपर गरीब बस्ती और अस्पताल खनियाधाना में फल वितरत कर मनाया कालक्रम 30 सितंबर को केलाश श्वासी महराज माधवराव सिंधिया की पुनेती थी के अबसब पर राजमहल खनियाधाना में कौर कौशिलेंद्र प्रताप सिंग ने पुनेती थी के एक कालक्रम का आयर्जन किया इसमें सिंधिया फ्रेंस क्लब के ब्लॉक अध्यक्ष श्रीतारा सिंग याधव और भाजपा मंडल खनियाधाना के मंडल अध्यक्ष सत्य प्रकाश भर दे लिया अपने अनिस साथियों और भाजपा कारिकरताओं के साथ उपसित रहे इस सबसब पर वरिष्ट भाजपानेता हर्शेत रपाठी ने उद्वोधन के माध्यमस्री श्रीमत महराज माधव राव सिंधिया के जीवन पर प्रकाश डाला इसके बाद समस्त कारिकरताओं ने काली माधा मंदे प्रांगन में जाकर भारत के यशश्वी प्रधान मंत्री नरींद्र मोधी के जन्मे दिवस के उपलक्ष में चल रहे कारिकरम के तहत नमो वन कारिकरम के इंतरगत एकत्ता पौधू का रूपन किया अगर इबस्तियों और एस्पिताल में जाकर फल वित्रग के लिए कारिकरम को सफ़ल बनाया श्री मंत महदरो सिंधिया जी की बीसमी पौटिती पे किले में राजमाहिल खनियाने में उनका प्रांगन रखा गया इस उपलक्ष में अपने जहुर्या आदवासी पौरवा पर फल वित्रग किया हाँ अस्पिताल में मरीयों को फल्वत्रण किया याएगा मानी एससभी नरंद मूदी जी के जनम दिन के उपलक्स में यह नमो वन्व का कारेकरम फरीनाना में चालो मातर मंदर पर रखा गया है इसमें सभी हुमारे कारकरता अपस्तत रहे और यहां पर 71 पोदों का ब्रक्ष सबस्वारे किया यहाएगा